प्रदान मंत्री बने नरनम मोदी ने अपने दूसरी कारिकार में सबसे पहला फैसला शहीदों के बच्चों के लिए दिये जाने वाली स्कॉलर्शिप को बढ़ाने के दोर पर किया है शुक्रवार को मोदी दो दशमनक सुणने की पहली कैबिनेट बैटक में नैशनल डिफेंस फंड की तहद प्राइम मिनिस्टर कॉलर्शिप स्कीम में बड़े बतलाव को मंजूरी थी अब शहीदों के लड़कों को हर मैने 2000 रुपे की जगह 2500 रुपे की कॉलर्शिप मिलेगी इसी तरह लड़कियों को अब 2250 रुपे की जगह प्रती मैने 3000 रुपे कॉलर्शिप मिलेगी इतना ही नहीं कॉलर्शिप स्कीम के दायरे को बढ़ाते हुए अब इसमें राज्य पूलिस को भी शामिल किया गया है शहीद हुए राज्य पूलिस के जवायनों अफसरों के बच्चों को भी अब स्कॉलर्शिप मिलेगी उन्हें 500 रुपे सालाना कॉलर्शिप मिलेगी इस फैसले की जानकरी खूत प्रदान मंत्री मोधी ने ट्वीट करके दी है पियम मोधी ने ट्वीट किया हमारी सरकार का पहला फैसला उनको समर्पित है जो भारत की रक्षा करते है नाशनल डिफेंस फंड की तहत पियम कॉलर्शिप स्कीम में बड़े बदलाव को मंजुरी दी गई है जिसमें आतंकिया मावधी हमले में शहिद हुए पुलिस वालों के बच्चों की स्कॉलर्शिप बढ़ाना भी शामिल है तो में इस न्यूज लाइब की ख़बर देखने के लिए आज इप्ले स्टोर से में इस इंडिया आप डाउनलोड करें और हमारी चैनल को सब्स्राइब करें धन्यवाद